Hello everyone, study utsav channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन जनरल मैथमेटिक्स का प्री बोर्ड का क्वेश्चन पेपर देखेंगे और इसके एमसीक्यू को सोल्व करेंगे और देखेंगे कि इस क्वेश्चन पेपर में कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, जो आपके होने वाले एग्जाम में आ सकते हैं, उसे देखते हैं। तो इस क्वेश्चन पेपर को हम लोग शुरू से देखते हैं और एमसीक्यू को सोल्व करते हैं। देखिए question number one, which of the following will have one in the unit place. इनमें से किसमें वन यूनिट प्लेस में होगा? ठीक है, तो देखिए नाइनटीन का स्क्वायर है तो यूनिट प्लेस में क्या है नाइन, और नाइन का स्क्वायर कितना होता है नाइन नाइन जा एटी वन, और एटी वन में वन क्या है वन यूनिट प्लेस है। ठीक है, वन क्या है यूनिट प्लेस में है। सो नाइनटीन का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा वन मिलेगा यूनिट प्लेस में। So right answer is option A. बाकी सभी में वन नहीं मिलेगा, क्यों? क्योंकि फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, यूनिट प्लेस में सिक्स मिलेगा, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, यूनिट प्लेस में फोर मिलेगा, जीरो का स्क्वायर जीरो, यूनिट प्लेस में जीरो मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, which of the following ratios are in proportion. तो देखिए चार ऑप्शन दिया हुआ है, हमें बताना है कि कौन सा प्रोपोर्शन में है। तो प्रोपोर्शन में होने के लिए हम लोग क्या करते हैं, चेक करते हैं प्रोडक्ट ऑफ मीन्स, इन दोनों का प्रोडक्ट मीन्स ट्वेंटी वन और ट्वेल्व का प्रोडक्ट देखेंगे, और फिर प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स, दोनों किनारे वाला का प्रोडक्ट देखेंगे। अगर प्रोडक्ट ऑफ मीन्स मीन्स बीच वाले दोनों का product and product of means दोनों किनारे वाला का प्रोडक्ट सेम आ जाए तो उसे बोलते हैं yes it is in proportion. तो यहाँ में इन दोनों का प्रोडक्ट जितना मिलेगा इन दोनों का प्रोडक्ट उतना ही मिलेगा। That means option A is the right answer. बाकी सब में आप चेक करेंगे तो नहीं मिलेगा। देखिए हमें सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स, प्रोडक्ट ऑफ मीन्स हो गया थर्टी सिक्स एंड टू एट जा सिक्सटीन, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स कितना हो गया सिक्सटीन। सो सेम नहीं मिल रहा है। सो इस प्रकार सी डी चेक कर लीजिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, LCM of x and eighteen is thirty six, HCF of x and eighteen is two, then x is. तो देखिए हमें एक्स का वैल्यू फाइंड करना है। हम फॉर्मूला जानते हैं कि first number into second number equal to क्या होता है, HCF into LCM. Okay, so यहाँ फर्स्ट नंबर क्या दिया हुआ है एक्स इंटू सेकेंड नंबर क्या दिया हुआ है eighteen equal to HCF, HCF कितना दिया हुआ है टू इंटू एलसीएम, एलसीएम कितना दिया हुआ है थर्टी सिक्स। तो हमें कैंसिल करना है। सो एटीन से यह कैंसिल होगा, एटीन टू या थर्टी सिक्स तो टू टू या फोर, यहाँ आ गया एक्स। सो एक्स का वैल्यू कितना आ गया four. So right answer is option C four.
आप चाहे तो इस 18 को यहाँ डिवाइड में ला सकते हैं, तो 18 को जब डिवाइड में लाएंगे तो 18 टू जा थर्टी सिक्स कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है, मैंने यही कैंसिल कर दिया। ओके, क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, Euclid's division lemma is a equal to B Q plus R, where इसमें a equal to B Q plus R एक यूक्लिड्स डिवीजन लेमा है। इसमें जो रिमाइंडर होता है उसका बताना है कि रेंज रिमाइंडर कहाँ से कहाँ तक होगा। तो देखिए रिमाइंडर जो है इक्वल टू 0 हो सकता है, बट आपने बी से डिवाइड किया है तो क्या होगा, बी से छोटा होगा। So option C is the right answer. R क्या होगा, इक्वल टू हो सकता है 0 और 0 से बड़ा हो सकता है, but less than B, B से क्या होगा, लेस देन होगा, बी से छोटा होगा। So right answer option C होगा। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, the graph of y equal to p x is a given below for a polynomial p x, find the number of zeros. यहाँ नंबर ऑफ जीरोस फाइंड करना है। तो यह ग्राफ है, हमें नंबर ऑफ जीरो के लिए देखना होता है कि यह ग्राफ एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट में कट किया है। तो यह ग्राफ एक्स एक्सिस को किसी भी पॉइंट पे कट नहीं किया है, सो नंबर ऑफ जीरो क्या हो गया, 0। ठीक है, अगर ऐसा होता कि यह ग्राफ एक्स एक्सिस को एक पॉइंट में या दो पॉइंट में कट करता, अगर दो पॉइंट में कट करता, सपोज इस टाइप से ग्राफ होता ऐसा, तो दो पॉइंट में कट करता तो नंबर ऑफ जीरो कितना होता, 2 होता। बट यह ग्राफ दिया हुआ है और यह एक्स एक्सिस को किसी भी पॉइंट में कट नहीं किया है, इसलिए क्या हो गया, नंबर ऑफ जीरो क्या हो गया, 0 हो गया। ठीक है, अब देखिए question number 6, the lines x equal to 2 and y equal to 3 are. तो x equal to 2 y equal to 3 यह क्या है, एक वैल्यू है, दैट मीन्स यह वन सोल्यूशन मीन्स यूनिक सोल्यूशन। और यूनिक सोल्यूशन क्या होता है, इंटरसेक्टिंग लाइन। जब दो लाइन एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करता है तो उसको बोलते हैं हम लोग यूनिक सोल्यूशन या intersecting lines. So right answer option A होगा। नेक्स्ट देखिए question number 7, which of the following is a Quadratic Equation. इसमें से बताना है कि कौन सा Quadratic Equation है। तो देखिए जब इसको ब्रेक करेंगे एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर मिलेगा, एक्स स्क्वायर मिलेगा, ठीक है, और यहाँ एक्स स्क्वायर नहीं है, तो एक्स स्क्वायर जब मिलेगा तो इसको बोलेंगे हम लोग yes it is a Quadratic Equation. बाकी देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर नहीं है तो यह Quadratic Equation नहीं होगा। यहाँ देखिए एक्स का क्यूब है, इसको ब्रेक करेंगे तो क्या मिलेगा, एक्स का क्यूब, तो यह Quadratic Equation नहीं होगा। यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर है और इसको ब्रेक करेंगे तो यहाँ भी मिलेगा एक्स स्क्वायर, और x square x square both side से क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया तो it is not a Quadratic Equation. So right answer क्या हो गया, option A. Question number 8 देखिए, which term of AP is 0। ये एपी दिया हुआ है, इसका कौन सा टर्म 0 होगा। तो देखिए हमें ए का वैल्यू कितना दिया हुआ है, 27, एंड कॉमन डिफरेंस डी कैसे निकालेंगे हम लोग, second term minus first term, 24 minus 27, 24 minus 27, तो 27 से 24 गया तो कितना बचेगा, माइनस थ्री।
सो ए हो गया, डी हो गया। अब हमें फाइंड करना है कि कौन सा टर्म जीरो होगा। तो हम लोग मान लेते हैं कि एनथ टर्म क्या होगा, जीरो होगा। अब एनथ टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D equal to zero. अब हम लोग क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे हम लोग। तो ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू है twenty seven plus N minus one into D का वैल्यू कितना है, minus three equal to zero. Okay, so यह ट्वेंटी सेवन जब राइट साइड में जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ठीक है। और एन माइनस वन और इंटू कितना है, माइनस थ्री, यह माइनस थ्री इंटू में है, ठीक है, यह माइनस थ्री इंटू में है, जब इसे राइट साइड ले जाए तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। So N minus one equal to minus twenty seven divide minus three, minus minus cancel, three nine जा ट्वेंटी सेवन, नाइन बार में कैंसिल हो गया। अब यह जो माइनस वन है यह राइट साइड में जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। सो एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, नाइन पहले से है, अरे माइनस वन जब राइट साइड में जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा। So nine plus one ten. So which term is zero, तो आंसर हो जाएगा option D, tenth term is zero. Okay, question number nine देखिए, in the figure given below D parallel B C, ठीक है, जब डी पैरेलल बी सी हो तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, A D by D B, क्या होगा, A D by D B equal to A E by E C, A E by E C. इस फॉर्मूला को क्या बोलते हैं हम लोग, थेल्स थ्योरम या B P T, basic proportionality theorem. तब देखिए ए डी का वैल्यू कितना दिया हुआ है, वन पॉइंट फाइव, सो ये हो गया आपका one point five divide D B का वैल्यू कितना दिया है, three equal to A E का वैल्यू कितना है, वन डिवाइड ई सी, हमें ई सी फाइंड करना है, हमें ई सी का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। पहले क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करके चलिए क्या करते हैं, पॉइंट को रिमूव करते हैं। तो ऊपर में अगर हम लोग पॉइंट को रिमूव करेंगे तो नीचे एक जीरो आ जाएगा, ऊपर में वन डिजिट के बाद पॉइंट है, इस पॉइंट को रिमूव करेंगे तो क्या होगा, नीचे एक जीरो आ गया, वन बाई क्या हो गया ई सी। अब क्या हो गया, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग तो E C into one, E C equal to two into one two, तो ई सी का वैल्यू कितना आ गया, टू आ गया। So right answer is option C two. Question number ten देखिए, the distance between the point zero zero and minus eight comma six, इन दोनों बीच का डिस्टेंस निकालना है। तो यह पॉइंट क्या है, ओरिजिन है। हम जानते हैं the distance of a point from origin क्या होता है, root over x square plus y square होता है, ठीक है। सो रूट ओवर एक्स का वैल्यू कितना दिया है, minus eight, so minus eight का स्क्वायर प्लस वाई का वैल्यू सिक्स है, सो सिक्स का स्क्वायर।
सो माइनस का स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर और सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, दोनों प्लस करके हो गया हंड्रेड और हंड्रेड, ठीक है, रूट को हटाए क्या बन जाएगा, टेन बन जाएगा। So answer is option A ten. Question number eleven देखिए, if the length of side of a cube is five centimetre, cube का एक साइड फाइव सेंटीमीटर है, देन टोटल सरफेस एरिया हमें फाइंड करना है। क्या देखिएगा, क्यूब का एक साइड दिया हो और हमें टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना हो तो टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, total surface area of a cube, इसका फॉर्मूला होता है six A square, six A square, ठीक है। तो सिक्स इंटू ए का वैल्यू कितना दिया हुआ है, फाइव सेंटीमीटर, सो फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर, तो ये हो गया सिक्स इंटू फाइव का स्क्वायर हो गया ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर। अब क्या करेंगे हम लोग, इसको ट्वेंटी फाइव से सिक्स को इंटू कर देंगे तो कितना आएगा, one fifty centimetre square. So right answer क्या होगा, option C, one fifty centimetre square. Question number twelve देखिए, if P equal to zero point zero five then the probability of not E. P E दिया हुआ है, नोट ई हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो नोट ई का मतलब क्या होता है, नोट ई को हम लोग लिखते हैं हम लोग ई बार, ई के ऊपर बार लगा हुआ है, ठीक है, इसको बोलते हैं नोट ई। तो देखिए P not E equal to होता है one minus P E, one minus P E. तो वन माइनस पी ई का वैल्यू कितना दिया है, zero point zero five, zero point zero five. तो वन में से अब जीरो पॉइंट जीरो फाइव को क्या करना है, माइनस करना है। तो one, one point zero zero ये वन हो गया, इसमें से माइनस करना है जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। याद रखिएगा पॉइंट के नीचे पॉइंट लिखते हैं हम लोग, ठीक है। टेन में से फाइव गया फाइव, ये हो गया नाइन, नाइन में से जीरो हो गया नाइन, पॉइंट पॉइंट तो पॉइंट, ये चला गया तो जीरो बच गया, ठीक है। तो zero point nine five, zero point nine five. So right answer is option C, zero point nine five. तो चलिए अब section B question number thirteen देखिए, फाइंड द स्क्वायर रूट, यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। Question number fourteen, the length of edge of a cube is this, find the volume. Volume क्या हो जाएगा, ए क्यूब, तो ए क्यूब और ए का वॉल्यूम कितना है, वन पॉइंट टू सेंटीमीटर का क्यूब, ठीक है। अब one point two into one point two into one point two into कर लीजिएगा, सीएम का क्यूब आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन सोल्व करना है, यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number sixteen, find the roots, यह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता ही है सोल्व करने के लिए। इसे आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से भी सोल्व कर सकते हैं, ठीक है, या फैक्टराइजेशन से भी कर सकते हैं, बट बेटर होगा quadratic formula.
क्वेश्चन नंबर 17 देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 20 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आता ही है। क्वेश्चन नंबर 21 भी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 22 या प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, और dice is thrown once, find the probability of getting a prime number. याद रखिएगा पी ब्रैकेट में होगा a prime number means probability of a prime number equal to, तो नीचे हो गया टोटल डाइस थ्रोन, डाइस में टोटल 6 नंबर्स होते हैं तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम 6 हो गया। और प्राइम क्या होगा, प्राइम होता है 2 3 5, तो कितने हो गए 3, सो थ्री बाई सिक्स। कैंसिल करेंगे हम लोग तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, वन बाई टू आ जाएगा। फिर दूसरा निकालना है probability of a number lying between 2 and 6 equal to, probability of a number lying between 2 and 6 equal to, नीचे हो गया टोटल नंबर ऑफ आउटकम 6 और बिटवीन 2 एंड 6, 2 और 6 के बीच में क्या क्या आएंगे, 3 4 5, 3 नंबर आ गए, सो ऊपर में 3, सो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा six, one by two. Okay, question number 23, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। One card is drawn from a well shuffled deck of 52 cards, find the probability of getting probability of a king of red colour. तो देखिए टोटल 52 कार्ड्स होते हैं, इसमें रेड कलर के 26 कार्ड होते हैं, जिसमें 26 में किंग कितना हो गया, 2 हो गया, सो टू बाई फिफ्टी टू। सो रेड किंग कितने होते हैं, 2 होते हैं, एक हो गया आपका डायमंड का और दूसरा होता है हार्ट का। किंग ऑफ डायमंड रेड होता है और किंग ऑफ हार्ट रेड होता है। सो टू बाई फिफ्टी टू, इसको कैंसिल कर देंगे हम लोग, टू से टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू से जा ट्वेल्व, वन बाई ट्वेंटी सिक्स। फिर निकालना है probability of a spade, total outcomes हो गया 52, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स 52 और स्पेड कितने होते हैं, 13 होते हैं, सो थर्टीन बाई फिफ्टी टू कैंसिल करेंगे तो थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन फोर जा fifty two, so one by four. Question number 24 very very important है। Question number 25, find the quadratic polynomial whose zeros are given below. Zeros दिया हुआ है, ठीक है, जब जीरोज दिया हुआ है तो इसको अल्फा का वैल्यू दिया हुआ है तो अल्फा प्लस बीटा फाइंड कर लीजिए दोनों को प्लस करके, फिर अल्फा इंटू बीटा फाइंड कर लीजिए दोनों को इंटू करके। और फॉर्मूला क्या होता है, x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, यह क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालने का फॉर्मूला है, इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए। ओके, हो जाएगा, सोल्व कर पाएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर 26 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 27 भी इंपॉर्टेंट है।
Question number 31 very very important है। क्वेश्चन नंबर 32 भी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 33 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है, जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर 34 भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 36 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यह क्वेश्चन चैप्टर 10 सर्कल का है, क्वेश्चन नंबर 11 है, यह कई बार एग्जाम में आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 37 भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यह कंस्ट्रक्शन चैप्टर 11 का क्वेश्चन है, यह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर 38 ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 39 देखिए हमें फाइंड द मीन मीडियन, तो एग्जाम में आपके मीन मीडियन मोड किसी में इन तीनों में से कोई एक आ सकता है। सो मीन मीडियन और मोड तीनों निकालने के लिए जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा आप लोग। तो इस वीडियो में इतना ही। आई होप यह वीडियो आप लोग के लिए यूजफुल होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.